तो गाईस अगर आप beginner हो या फिर आप experience trader हो तो अगर ये गलती है ये आप repeat कर रहे हो बार-बार repeat कर रहे हो तो इसे मत repeat करो कभी भी आप successful trader नहीं बन पावे एक एक चीज मैं आप लोगों को detail में screen में बताने वाला हूँ कि क्या होगा solution इसका और कैसे हम लोग इससे tackle कर सकते ह ठीक है तो एक एक चीज आप लोग अच्छे से देखिए और बिना skip किये वे देखिएगा तभी आप लोगों को समझ में आएगा कि सही में ये गलतीया आप repeat कर रहे है और अगर repeat कर रहे है तो इसे अभी तुरत छोड़ दिए नहीं तो आप अगर experience भी अपने आपको समझ कर रहे हो ट्रेडिंग लेने के टाइम सारी चीजे उसी पर depend करती है तो चलिए मैं आप लोगों को एक एक चीज एक तम अच्छे से detail में समझाता हूं कि कैसे आप लोग इन प्रॉब्लमों से tackle कर सकते जो लगभग हर beginner या फिर थोड़ा जो experience हो जाते हैं मतलब बोलते है experience ह बट उन्हें अगर experience होता है तो फिर सायद ये problem उनको अपने आप देख जाता है और वो खुद पे खुद solution भी निकाल लेते हैं तो guys solution मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कोई tension लेने वाली बात नहीं है ठीक है इसे बस आप लोग follow करना होगा consistent नहीं तो फिर कुछ नही करना है trading और profitable trader बनना है तो dedication होके लगना होगा ठीक है पूरा fully dedicated होके लगना होगा और एक एक चीज़ जो मैं बताता हूं उसे follow करना होगा तभी जाके आप एक अच्छे profitable trader बन पाओगे तो अगर मैं अभी कुछ ये गलतियां बताने वाला हूं जो आप repeat कर रहे हो तो चलते हैं लोग आ चुके हैं स्क्रीन पे और एक एक करके मैं आप लोगों को समझाता जाता हूँ अच्छे से आप लोग चीज़ों को समझे और इसे इंप्लीमेंट की लिए यह नहीं की सबसे फर्स्ट जो हुआ हमारा तो नैक आफ नॉलेज ठीक है हम लोगों के पास नॉलेज नहीं होता है और हम लोग अ कि आख aby जब सबसे पहले इसमें क्या होता है कि कोई भी बिगनर जाहते हैं वह क्या करता हैं कि कभी अगर एक जगे पर ट्रेड कर रहा है जैसे swing trade कर रहे हैं ठीक है तो swing अगर trade कर रहे हैं तो वहाँ पर क्या करते हैं वो कि swing trade करने के साथ उन्हें लगता है कि भाई पैसा जाता बन रहा है इंट्राडे में बहुत अच्छा पैसा दे रहा, option buying, तो वो option trading start कर देते हैं, क्योंकि वो completely अभी intraday भी नहीं सीखे, तो वो start कर देते हैं, फिर option buying, बट ये नहीं उन्हें समझ में आता है, कि भाई, knowledge एक जगे का पहले आप proper low यार, उसमें master बनो, फिर आप दूसरे जगे जाओगे, तो फि costly पढ़ जाता है, losses, काफी mistakes जो करते हैं, वो costly पढ़ जाता है, सबसे पहले, ये चीज आप समझें, कि आप जो भी कर रहे हो, switch कर रहे हो, एक जगे से दूसरे जगे, जो switch कर रहे हो आप, तो उसके चलते आप लोगों को, एक जगे पर तो आप सीखे नहीं हो, वहां से पैसा आ नहीं रहा है, तो आप दूसरे जगे switch कर गए, फिर से आपको उतना ही cost पढ़ जाएगा, तो इसे ही बोलते है, costly mistake, और ये costly हो जाता है, काफी ज़्यादा, और intraday में, options में, तो भाई, भरपूर, आप अगर करोड़ रुपया भी लेके बैठे हो, तो वो आप 5 म मैं बहुत ज़्यादा बोल दिया, आप 1 मिनट के अंदर उडा दो गए, ठीक है, अगर सही से आपका जो है, risk management प्रॉपर नहीं हुआ, emotional आप trade करते हो, ठीक है, दूसरी चीजे, देखो, दूसरा mistake जो है, जो अगर trade करते भी है, तो दूसरा जो mistake होता है हमारा, emotional trading, तो अग trade हो गया, ये सारी चीजे अगर आप पे हावी होने लगा, तो समझ लिजिए कि fear यानि कि आप trade लिए और ये ऊपर जा रहा है, बट आप profit में जल्दी trade card दोगे, लेकिन यही चीज आप अगर loss में हो, जाने देते हैं भाई, देखते हैं ना, क्या होगा, ज्यादा से ज्या ये मतलब mistake नहीं बोलेंगे, blender है ठीक है, या तो आप उंगली काट दो, ठीक है, और नहीं तो फिर बाद में हाथ काटना पड़ जाएगा, तो इस चीज को समझ ये, fear, greed, इन सारी चीजों को हावी मत होने दिजिए अपने पे, छोटा सा loss काट ये, ठीक है, और profit बड़ा ल लोग मतलब beginner क्या करते है, ठीक है, over trading, जैसे कि आज trade किया, आपने 500 रुपए बन गए अच्छे से, ठीक है, 5000 बन गए, या फिर 500 ही मान के चलिए, 500 बन गए, उसके बाद क्या होता है, कि उन्हें लगता है कि भाई, ये जो बना है, थोड़ा सा और बढ़ जाए, तो मजा ठीक है, 200 मा इनस आया, 300 बच गया, यार पहले ही ठीक था, नहीं trade मैं करता, तो फिर से ये, हम 500 बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है, ये सोचे गे कि पहले ही ठीक था, और फिर से इसे कम से कम, पहले जितना था उतना कर देते हैं, ठीक है, और फिर से trade लेगे, यहां पर और ज्यादा घड़ गया अब क्या करें अब एक फाइनल टेस्ट मारते हैं इसमें बढ़ गया इसमें हो गया आपका 350 रुपया ठीक है 350 जैसे हुआ बस यहां पर आपका फिर से मन करने लगा भाई एक बार तो बना है देखते एक बार और ट्राइ करते हैं और इसमें आपका यह पूरा 350 का 350 जीरो और माइनस आप जो है 200 रुपय में चले गए तो यह चीजे हो गई ओवर ट्रेडिंग ओवर ट्रेडिंग से बचिए ठीक है यहां पर आपका ब्रोकरेज भी लगता है फोकस कीजिए क्वाइलिटी ट्रेड में क्वाइन्टिटी ट्रेड में नहीं द गर्णी मैनेजमेंट प्रॉपर कर सको तो देखो यह गलती अगर आप कर रहे हो तो छोड़ो ठीक है और फोकस करो क्वाइलिटी ट्रेड में क्वाइन्टिटी ट्रेड में नहीं और उसके बाद जब ट्रेड लेते हो तो रिस्क मैनेजमेंट ही आप लोग भूल जाते हो ठीक है रिस्क मैनेज करना भूल जाते हो तो रिस्क मैनेजमेंट में सीधी सी बात है कि स्टॉप लॉस भाई स्टॉप लॉस लगाना भूल जाते हो यार स्वस्तेओं कि देखेंगे ना इसके नीचे आएगा तो काट लेंगे तो वो अगर बिगनर है तो बिगनर को पहले सुरू में starting में कोसिस करना चाहिए कि भाई पहले stop loss लगा के चले बाद में आप भले थोड़ा सा experience हो जाओ तो mind में हाँ कि इसके नीचे जाएगा तो sell कर देंगे और वो बहुत कम लोगों से हो पाता है जो experience भी होते है ना उनसे जो नहीं हो पाता है ठीक है तो जो emotion से trade करते है वो यही सारी mistakes और यह बड़े-बड़े mistakes है देखने में तो बड़ा छोटा लग रहा है लेकिन यह आपके जो trading पे बहुत ज़्यादा effect करता है ठीक है दूसरा चीज़ों में अपनी दो-तीन चीज़ों पे risk management में जब हम लोग बात करते हैं तो दो-तीन चीज़ों पे focus करना हम लोगों को एक stop loss दूसरा हो गया हम लोगों को money management में focus करना है money management मतलब की capital हम लोगों को अपना बचाना है capital को protect करना है capital को protect करेंगे तभी हम लोग जैसे अगर field में कोई जो हमारे किर्केटर होते हैं तो वो अगर field में देखते हो tk रहते हैं तभी जाके वो run बना पाते हैं तो field में हमें tk रहना जरूरी है तब हम लोग जाके धीरे-धीरे चीजों को सीखते जाएंगे और अपने आप profit सबसे बड़ी चीजे है यह सबसी बड़ी बात है देखो यह जो आप लोगों को मैं बता रहा हूँ न भाई फ्रे यह चीजे आपको बताने के ही लाक रुपए ले ले लेते हैं बड़े बड़े ट्रेटर तो इन चीजों को अपलाई करो भाई यह बहुत बड़ी बात है ठीक है फिल्ड में अगर आप टिक गहना तो फिर आप छक्के चोके मारने लगोगे देखना कोई भी बैट्समैन आता है पहले कोसिस करता है टिकने का तो क्यो करता है भाई मतलब फिल्ड में टिकना जरूरी है फिल्ड में टिकोगे आप तो फि ठीक कें अिव्फिप्त नम्बर देखो फिपन आ जाता है कि आप लोग टिप्स के पीछे बहुत भागते होो इसंग एसब मतलब सोसल मेडिया में बहुत कोई आप लोगों को भटकाने वाले Communications प्रोवाइडर, कॉल प्रोवाइडर, टिप्स, इन सारी चीजों के पीछे मत भागो, ठीक है, दूसरे का एनलैसिस क्या है, नहीं है, दूसरे पर डिपेंड मत रहना सीखो, ठीक है, खुद अपना रिसर्च करो, उस पे खुद अपना भ्यू बनाओ, और खुद ट्रेड करो जब आप ये खुद करने लगोगे, दूसरे पर डिपेंड नहीं रहोगे, तो फिर जाके प्रोफिट बनना जो सुरू होगा ना, भले टाइम यहाँ पर लगेगा, आपको खुद करने में थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि आप जब एक बार इसमें कुदे हो, तो सारा चीज ले की चला जाएगा, ठीक है, तो अगर दूसरे का आप टिप्स वगेरा फॉलो भी करते हो, तो कम से कम उसमें अपना आप कुछ एनलाइज करो, कि हाँ यह हो सकता है, यह अगर ऐसा ऐसा अपना कुछ कंडिशन बना लो, कि ऐसा होगा, तो फिर मैं ट्रेड ठीक है, तो यह सारी चीजे बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है, और यह छोटी छोटी चीजे बहुत ज़्यादा मैटर करती है ट्रेडिंग पे, तो इन चीजों पर अगर आप फॉलो फोकस कर लोगे, तो भाई फ्रोक ट्रेडर आपको बनने से कोई नहीं रोख सकता ह है, में सबसे बड़ी चीजे जो होती है, प्रॉफिट टेवल ट्रेडर बनने के लिए साइकलोजी, सारा चीज यह यहां का खेल है, अगर आप यह समझ गए कि कैसे मैनेज करना है, तो फिर और कुछ नहीं चाहिए, तो फिर और कुछ नहीं चाहिए, सिक्स्त देखिए, ल तुरत मुझे ट्रेड मारना है, क्योंकि प्रॉफिट चाहिए, तुरत एक दम, और यह प्रॉफिट के चक्कर में, क्या हो जाता है, गोल गोल अंडा, भाई, यहां पे लॉसेज होते हैं, बड़े बड़े, ठीक है, तो पेसेंस के साथ वेट कीजे, अपना सेट अप का व मिलने वाला रत है, वो भी चला जाता है, प्रॉफिट के जगा लॉस लेके जाते हैं, ठीक है, तो लैक और पेसेंस बहुत ही, मतलब यह बोलेगे कि बड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है, पेसेंस अगर आपको आगया ट्रेडिंग पैसा आपको इसी चीज का देती है, पेसें के साथ वेट कीजिए, और जहां पे आपका प्रॉफिट हिट हुआ, धीरे धीरे ट्रेल करते जाओ, एसल हिट हुआ, ट्रेलिंग एसल, एक्जिट, ठीक है, फॉलो करो, रूल्स और डिसिप्लीन के साथ फॉलो करो, इस्टेंट सक्सेस के पीछे मत भागो, ठीक है, जहां पे बिगनर्स फ्रस्टेट होते हैं, वहां पे ऑपरेटर्स पैसा कमाते हैं, क्योंकि ऑपरेटर का काम ही है, कि बिगनर को फ्रस्टेट करें, और बिगनर का पैसा लें, ठीक है, क्योंकि बिगनर फ्रस्टेट होंगे है, तो तभी तो पैसा यहां पे ऑपरेटर का बनेग ठीक है ये मतलब next level की चीज है अगर इसे आप सभी चीजों को अगर follow कर ली या फिर इन में से कोई भी गलती अगर आप कर रहे हो एक भी mistake तो वो आपको profitable trader नहीं बनने देगा इसलिए एक एक चीज को अच्छे से follow कीजिए ठीक है आप pro trader बन जाओगे भाई next level एकदम ठीक है और अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही informative वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे चलो फिर मिलते हैं हम लोग next वीडियो में